नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। साथियों, class 12th question bank solution कर रहे हैं और उसी कड़ी में हम आज चर्चा करेंगे Unit 14 14 जैव अणु के बारे में और इसके सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इसके जो किस किस टाइप से इसमें क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैव अणु ये 4 नंबर की यूनिट है और इसमें बेटा 2 नंबर के तो एमसीक्यूज पूछे जाएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, इसमें फिल इन द वर्ड वगैरह भी आ सकते हैं और सही जोड़ियाँ भी आ सकती है, वन वर्ड क्वेश्चन भी आ सकते हैं और एक दो नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। साथियों, अभी तक मैंने जो क्वेश्चन बैंक सीरीज चल रही है MP Board की, उसमें मैंने ठोस अवस्था करवा दी है, रासायनिक बलगति की करवा दी है, पूरा सारे क्वेश्चन करवाए, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ा है, सभी तरह के क्वेश्चन करवाए मैंने। तत्वों के निष्कर्षण के सिद्धांत एवं प्रक्रम करवा दिया है, डी और एफ ब्लॉक के तत्व करवा दिया है, उपसहसहज यौगिक करवा दिए हैं, जैव अणु करवा, जैव अणु आज हो जाएगा, बहुलक करवा दिया है और दैनिक जीवन में रसायन। तो इस प्रकार से आज जो है आपका आधा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। 8 यूनिट मैंने करवा दी है 16 में से और 8 और बाकी है, तो 8 दिन में आपको पूरा सिलेबस मिल जाएगा। तो शुरुआत करें, आज आधे घंटे में आपका जो ये चैप्टर कंप्लीट होने वाला है और आपके 4 नंबर कंप्लीट होने वाले हैं। ये 4 मार्क्स की यूनिट है, कितने नंबर की? 4 नंबर की। तो आज 4 नंबर कंप्लीट करने के लिए धीरज से बैठिए और पूरा क्वेश्चन बैंक इस यूनिट का कीजिए। चलिए, बहुविकल्पी प्रश्न एमसीक्यूज में सबसे पहला आपके सामने आंसर हाजिर है, ऊतकों का निर्माण किसके द्वारा किया जाता है? बेटा ऊतकों का निर्माण किसके द्वारा किया जाता है? चलिए जल्दी से बताइए। तो विटामिन के द्वारा, कार्बोहाइड्रेट के द्वारा, प्रोटीन। तो बेटा जी प्रोटीन का जो अपनी बॉडी में प्रथम स्थान होता है, कौन सा स्थान होता है? प्रोटीन का अपनी बॉडी में प्रथम स्थान होता है। और प्रोटीन बनते हैं एमिनो एसिड्स से। एमिनो एसिड्स से क्या बनते हैं? प्रोटीन बनते हैं। और प्रोटीन से कोशिका बनती है और कोशिका से ऊतक बनते हैं और ऊतक से अंग और अंग से शरीर। तो शुरुआत कहाँ से हुई बेटा जी? प्रोटीन से। तो प्रोटीन लिखो यहाँ पर, पहला ऑप्शन इसका जो क्या कौन सा ऑप्शन सही होगा? प्रोटीन। अब आरएनए में नहीं पाया जाता है, तो जो क्षारक जोड़े होते हैं, एक तो होता है एडिनिन और थायमिन, ठीक है, और साइटोसिन और ग्वानिन। मेरी बात सुनना, साइटोसिन ग्वानिन ये तो होते हैं डीएनए में, ये किस में पाए जाते हैं? डीएनए में। और आरएनए में जो पाए जाते हैं एडिनिन थायमिन के स्थान पर क्या पाया जाता है? यूरोसिल। क्या पाया जाता है? यूरेसिल। और साइटोसिन और ग्वानिन, ये हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं इनके बीच में। तो ये चीज़ होती है आरएनए में। किसमें होती है? आरएनए में। तो कौन सा ये थायमिन के स्थान पर यूरेसिल, तो आरएनए में नहीं पाया जाने वाला कौन है भैया? थायमिन नहीं पाया जाता है। बाकी यूरेसिल है, ग्वानिन है, साइटोसिन है, यूरेसिल, यूरेसिल, एडिनिन, ये यूरेसिल पाया जाता है आरएनए में, ठीक है। एडिनिन भी पाया जाता है, ग्वानिन भी पाया जाता है, थायमिन नहीं पाया जाता। थायमिन किसमें पाया जाता है? डीएनए में। चलिए, पौधों की कोशिकाओं का महत्वपूर्ण कार्बोहाइड्रेट है। भैया पौधे जो रहते हैं, वृक्ष छाल रहती है, उसमें कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। कौन सा कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है? सेल्यूलोज। कौन सा? सेल्यूलोज। तो इसका ए वाला ऑप्शन सही होगा। कौन सा प्रोटीन रक्त प्रवाह में ऑक्सीजन का अभिगमन करता है? अपनी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है। कौन करता है? हीमोग्लोबिन। कौन करता है? हीमोग्लोबिन। और हीमोग्लोबिन एक प्रोटीन है। मायोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन जो रहता है ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है, यह बॉडी में ले जाता है, मांसपेशियों में, मांसपेशियों में मायोग्लोबिन को ट्रांसफर कर देता है ऑक्सीजन को। और जब जब बॉडी को रिक्वायरमेंट होती है एनर्जी को, तो मायोग्लोबिन ऑक्सीजन देता है। ग्लूकोज का मॉलिक्यूल जो है ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होकर टूटता है और हमें एनर्जी मिलती है, plus C O two plus H two O भी बनती है। मेरी बात समझिए आप। तो यहाँ पर जो सही आंसर कौन सा होगा बेटा जी? हीमोग्लोबिन। कौन सा होगा? हीमोग्लोबिन। अब आगे बढ़े, सभी जीवित कोशिकाओं में अधिकतम प्रभावशाली ऊर्जा है। सभी जीवित कोशिकाओं में अधिकतम प्रभावशाली ऊर्जा वाहक है भैया एटीपी। एटीपी जो होता है एडिनोसिन टाइप डाइफॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाता है और फास्फेट निकलता है। तो यहाँ पर एटीपी का जब मॉलिक्यूल टूटता है तब क्या मिलती है हमें? एनर्जी मिलती है। तो इसका बी वाला ऑप्शन सही है। आगे बढ़े, चलिए रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ग्लूकोज छह कार्बन युक्त क्या है? मोनोसेकेराइड्स। ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज क्या है ये? मोनोसेकेराइड्स है, जिनको और तोड़ा नहीं जा सकता छोटे मॉलिक्यूल में, मतलब कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म में और छोटी यूनिट नहीं मिलेगी इससे। तो ग्लूकोज क्या है? मोनोसेकेराइड्स है। अच्छा, एमिनो समूह में कार्बोक्सिलिक समूह की परस्पर क्रिया से बनने वाला बंध है ना, एमिनो समूह जैसे ये N H two, C H two, C double O H ये लिखा मैंने, फिर यहाँ पर लिख रहा हूँ सी डबल ओ एच और ये सी एच टू और ये एन एच टू। तो यहाँ का ओ एच और यहाँ का एच निकलेगा भैया, यहाँ का ओ एच और यहाँ का एच। तो यहाँ पर कुल मिला के ये जो बॉन्ड बनेगा सी ओ एन एच बॉन्ड बनता है, सी ओ एन एच बॉन्ड बनता है। बाकी आगे ऐसे कैसे हो जाएगा, C H two, C H two, C double O H, N H two. तो ये जो है क्या कहा कि एमिनो समूह एवं कार्बोक्सिलिक समूह, ये एमिनो समूह और ये कार्बोक्सिलिक समूह की परस्पर क्रिया से बनने वाला बंध कहलाता है। तो भाई साहब इस बंध को कहेंगे अपन पेप्टाइड बॉन्ड। ये लिखा आप ने पेप्टाइड बंध, क्या लिख कर रखेंगे इसको? पेप्टाइड बंध। चलिए, विकृतीकृत प्रोटीन की संरचना का प्रभावित, विकृतीकृत विकृतीकरण प्रोटीन की संरचना को प्रभावित नहीं करता है। तो प्रोटीन की अलग अलग संरचना होती है, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थक। तो विकृतीकृत प्रोटीन जो है वो प्राथमिक संरचना को प्रभावित नहीं करता है, प्रोटीन की प्राथमिक संरचना को कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
प्रोटीन का बहुलक है, कौन सा बहुलक है प्रोटीन के? प्रोटीन का बहुलक इसका तो बहुत सारे एमिनो एसिड से मिलकर प्रोटीन बनाते हैं। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एमिनो एसिड से मिलकर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्रोटीन बनाते हैं। मेरी बात समझ में आई? तो प्रोटीन अमीनो अम्ल क्या लिखेंगे? अमीनो अम्ल का बहुलक है, ठीक है। नेक्स्ट आपके सामने हाजिर है, डीएनए में नहीं पाया जाता है। अभी बात करी थी कौन सा क्षारक जोड़ा नहीं पाया जाता है, तो मैंने कहा था कि एडिनिन, थाइमिन, साइटोसिन और ग्वानिन ये किसमें पाए जाते हैं? डीएनए में। और एडिनिन, यूरेसिल और साइटोसिन और ग्वानिन ये किसमें पाए जाते हैं भैया? आरएनए में। ये आरएनए में पाया जाता है, ये डीएनए में पाया जाता है। तो बेटा जी यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि यूरेसिल नहीं पाया जाता, तो यहाँ पे लिख लूँ मैं यूरेसिल। यूरेसिल किसमें पाया जाता है? सिर्फ आरएनए में, तो यूरेसिल डीएनए में नहीं पाया जाता है। स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़े, ये आपका कंप्लीट याद हो जाएगा साथ के साथ में। ओके, बढ़े आगे। चलिए अब करेंगे मैच, जोड़ी मिलाएंगे। क्या मिलाते हैं? जोड़ी। जल्दी से मिला देते हैं जोड़ी, रब ने बना दी जोड़ी। हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन क्या है बेटा जी? एक प्रोटीन है। लैक्टोज, लैक्टोज क्या है? लैक्टोज भैया यहाँ पर जो है किसमें पाया जाता है? दूध में पाया जाता है लैक्टोज, दूध में लैक्टोज पाया जाता है। वेलिन क्या है? एक एमिनो अम्ल है। वेलिन क्या है? एक एमिनो अम्ल है। और ग्लूकोज क्या है? एक मोनोसेकेराइड्स हैं। राइबोज शर्करा किसमें पाई जाती है? आरएनए में। और डीएनए में कौन सी शर्करा पाई जाती है? डीऑक्सीराइबोज। तो ये हो गए आपके लिए जोड़ी। ओके, रब ने बना दी जोड़ी। चलिए एक शब्द या वाक्य में उत्तर दो जल्दी से बेटा। रक्त का थक्का जमाने के लिए कौन सा प्रोटीन उत्तरदायी है? कौन सी प्रोटीन उत्तरदायी है? तो रक्त का थक्का जमाने के लिए बेटा जी फाइब्रिनोजेन। कौन सी? फाइब्रिनोजेन, फाइब्रिनोजेन, फाइब्रिनोजेन प्रोटीन जो है रक्त का थक्का जमाने के लिए उत्तरदायी होती है। अगर थक्का नहीं जमेगा तो ब्लड निकलता रहेगा, हो सकता है मृत्यु तक हो जाए ब्लड निकलने के कारण। तो ये फाइब्रिनोजेन प्रोटीन जो है ये आवश्यक है। नेक्स्ट अगला है अमीनो अम्ल को आपस में कौन सा बंध जोड़ता है? अभी बताया था एमिनो अम्ल आपस में किसके द्वारा जुड़ते हैं? पेप्टाइड बॉन्ड द्वारा। सी ओ एन एच बॉन्ड को पेप्टाइड बॉन्ड कहते हैं। तो यहाँ पर लिखूंगा मैं पेप्टाइड बंध, पेप्टाइड बंध लिखूंगा भैया। ग्लूकोज में पायरेनोस वलय होती है, जबकि फ्रक्टोज में बेटा ग्लूकोज में सिक्स मेंबर्ड रिंग होती है, सिक्स मेंबर्ड रिंग बनती है।
और इसमें फ्रक्टोज में फाइव मेंबर रिंग होती है। मतलब कहने का मतलब है कि उस रिंग में जो है क्या होता है कि ये सी, दूसरा सी ये, तीसरा ये, चौथा ये है और ये ऑक्सीजन, तो ये फाइव मेंबर, चार कार्बन और एक ऑक्सीजन आ रहा है। तो ये इस रिंग को मैं क्या कहूँगा कि ये फ्यूरोनोज रिंग है। और अगर ये ऐसे रिंग है, यहाँ कार्बन, यहाँ कार्बन, यहाँ कार्बन, यहाँ कार्बन, यहाँ कार्बन, यहाँ ऑक्सीजन, तो ये सिक्स मेंबर्ड रिंग हो गई। तो इसको मैं क्या कहूँगा कि ये पायरोनोज रिंग है और इसको क्या कहूँगा कि ये फ्यूरेनोज रिंग है। ठीक है, ये चीज़ें जब आप पढ़ोगे इसमें स्ट्रक्चर ग्लूकोज और फ्रक्टोज की, जैव अणु नाम के चैप्टर में मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर रखी है। तो फ्रक्टोज में फाइव मेंबर्ड रिंग है तो इसको क्या कहूँगा, फ्यूरेनोज। क्या कहूँगा मैं बेटा, फ्यूरेनोज, फ्यूरेनोज। और ग्लूकोज की को क्या कहूँगा मैं, पायरोनोज वलय, पायरोनोज रिंग होती है। मेरी बात समझ में आई। अगला चौथा क्वेश्चन है, शरीर के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? बॉडी के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो कार्बोहाइड्रेट से हमें क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे बेटा, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट लिखो, कार्बोहाइड्रेट। साथ के साथ में सॉल्यूशन करते जाओ। हमारे शरीर द्वारा निर्मित न होने वाले एमिनो अम्ल जो शरीर को बाहर से आहार में दिए जाते हैं कहलाते हैं क्या? एमिनो अम्ल को अलग अलग टाइप से डिस्क्राइब किया गया है, आवश्यक एमिनो अम्ल और अनावश्यक एमिनो अम्ल। तो ऐसे एमिनो अम्ल को क्या कहेंगे अपन, आवश्यक एमिनो अम्ल, आवश्यक एमिनो अम्ल, एमिनो अम्ल। चलिए आपकी ये क्वेश्चन विथ कॉन्सेप्ट क्लियर है सारे, तो जल्दी से लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों को, और आगे बढ़ते हैं हम। सब्सक्राइब तो खैर कर ही रखा होगा और घंटी भी दबाई दीजिएगा ताकि अगला जब भी वीडियो आए आपके पास सबसे पहले आए। चले चलिए आगे बढ़े। अब ये क्वेश्चन मैं आपको करवाने जा रहा हूँ, ये दस क्वेश्चन फटाफट से करवाऊंगा, मतलब ये चैप्टर आपका आधे घंटे में फिनिश, चार नंबर कंप्लीट। अब दो नंबर के इन इन दस क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में फिक्स है, इन दस क्वेश्चन में से आपके एक क्वेश्चन आने की संभावना फिक्स है। तो टॉपिक वाइज पढ़ेंगे अपन, न्यूक्लिक अम्ल क्या होते हैं, प्रोटीन के विकृतीकरण क्या है, आरएनए डीएनए में अंतर, पेप्टाइड बंध क्या है, आवश्यक अनावश्यक एमिनो अम्ल क्या है, रेशेदार एवं गोलाकार प्रोटीन, हमारे शरीर में विटामिन सी संचित क्यों नहीं होता, विटामिन सी है बेटा यहाँ पे, मोनोसेकेराइड्स किसे कहते हैं, ग्लूकोज और फ्रक्टोज को क्या कहते हैं, मोनोसेकेराइड्स, प्रोटीन की प्राथमिक एवं द्वितीयक संरचना को समझाइए, आप किस प्रकार दर्शाएंगे कि ग्लूकोज एक एल्डिहाइड समूह है। चलिए न्यूक्लिक अम्ल की डेफिनेशन आ गई आपके सामने। न्यूक्लिक अम्ल किसे कहते हैं, आपके सामने क्वेश्चन हाजिर है, स्क्रीनशॉट लीजिए, समझा देता हूँ इसको।
न्यूक्लिक अम्ल किसे कहते हैं? हाजिर है आपके सामने न्यूक्लिक अम्ल किसे कहते हैं का आंसर। <coughs> न्यूक्लिक अम्ल, तो न्यूक्लिक अम्ल क्या होते हैं? Biomolecules होते हैं, जैव अणु होते हैं। न्यूक्लिक अम्ल क्या होते हैं? जैव अणु होते हैं। प्रोटीन व कार्बोहाइड्रेट से अधिक महत्वपूर्ण जैव अणु क्या है? न्यूक्लिक अम्ल है। तो न्यूक्लिक अम्ल Biomolecules हैं। और न्यूक्लिक अम्ल शरीर की कोशिकाओं में एंजाइम कहाँ से आते हैं? ये काम है न्यूक्लिक एसिड का। प्रोटीन का जैव संश्लेषण कैसे होता है, प्रोटीन कैसे बनती है और माता पिता के गुण संतान में किस प्रकार आते हैं, इन सब कार्यों का दायित्व किसको दे रखा है भैया? न्यूक्लिक अम्ल को दे रखा है। और दो मेन न्यूक्लिक एसिड के आपको मालूम होगा नाम कौन से होते हैं? डीएनए और आरएनए। ये क्या है? न्यूक्लिक एसिड हैं। ये कोशिका के नाभिक में पाए जाते हैं, डीएनए और आरएनए। डीएनए डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड और आरएनए राइबोज न्यूक्लिक एसिड। तो ये है आपके सामने न्यूक्लिक एसिड क्या होता है और इसके क्या कार्य हैं। आगे बढ़े, चलिए स्क्रीनशॉट लीजिएगा बेटा, सरल लैंग्वेज में लिखवा रखा है, बता रखा है। प्रोटीन का विकृतीकरण, बहुत बढ़िया बेटा। तो यहाँ पर एक चीज़ ये भी आती है कि प्राथमिक प्रोटीन का विकृतीकरण नहीं होता है, लेकिन दूसरे टाइप की जो प्रोटीन होती है, जैसे ये द्वितीयक प्रोटीन है, इसका विकृतीकरण हो जाता है। कुल मिला के यहाँ पर क्या होता है, इसमें जो बॉन्डिंग रहती है, क्या होती है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग है ना, हाइड्रोजन बॉन्डिंग पाई जाती है, तो वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग बीच की टूट जाती है और वापस इस फॉर्म में वापस कन्वर्ट नहीं हो पाती प्रोटीन। तो ये है प्रोटीन का विकृतीकरण। मेरी बात समझना, प्रोटीनों का विकृतीकरण, ब्लैक कलर ले लेते हैं, प्रोटीनों का विकृतीकरण, डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन। जब प्रोटीन को गर्म किया जाता है, है ना, ये प्रोटीन है, इसको गर्म किया गया, ऐसी बन गई प्रोटीन। अथवा अम्ल, क्षार, लवण विलयन या भारी धातुओं के साथ अभिकृत किया जाता है तो ये स्कंदित हो जाती है। जैसे अंडा है, अंडे के अंदर प्रोटीन है, उस प्रोटीन को उबालेंगे, प्रोटीन जम जाती है, वापस उस फॉर्म में चेंज होगी क्या? नहीं होगी। तो ये हो गया, वापस उस फॉर्म में नहीं चेंज हो रही, तो ये होता है अनुत्क्रमणीय उत्क्रम विकृतीकरण। कुछ प्रोटीन वापस उस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए तो उसको कहते हैं उत्क्रमणीय। उत्क्रमणीय बोले तो जैसे कि कोई प्रोटीन यहाँ पर है, ए से बी में कन्वर्ट हो रही है, वापस बी से ए में कन्वर्ट हो गई जाए, तो यहाँ पर स्कंदन हो गया, वापस उसी फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए, तो ये ये हो जाएगा उत्क्रमणीय, उत्क्रमणीय। लेकिन अनुत्क्रमणीय की जब बात करोगे, अनुत्क्रमणीय की, तो उसमें क्या होगा कि आपको जो है ये ए से बी बन रहा है, है ना, तो यहाँ पर क्या होगा, वापस रिवर्स में नहीं जाएगा। अंडा जो है पकने के बाद उसके अंदर जो प्रोटीन है वो थोड़ी ठोस हो जाती है, वापस उसको उस फॉर्म में कन्वर्ट नहीं कर सकते, तो वो हो गया अनुत्क्रमणीय विकृतीकरण।
तो क्या बात है, चलो जल्दी से पढ़ लेते हैं। जब प्रोटीन को गर्म किया जाता है अथवा अम्ल, क्षार, लवण, विलयन या भारी धातुओं के साथ अभिकृत किया जाता है तब ये स्कंदित हो जाती है तथा इसके इमेजिनेशन अंधा इमेजिनेशन करना भौतिक और जैविक गुणों में परिवर्तन हो जाता है। यह क्रिया प्रोटीन का विकृतीकरण डिनेचुरेशन कहलाती है। प्रोटीन के विकृतीकरण के प्रमुख लक्षण ये दे रखे बेटा, रासायनिक रूप से विकृतीकरण पर प्रोटीन की प्राथमिक संरचना अपरिवर्तित रहती है, ये ऑब्जेक्टिव में भी आया था क्वेश्चन। किंतु द्वितीयक और तृतीयक संरचना में परिवर्तन हो जाता है। प्रोटीन के विकृतीकरण पर अविलय हो जाते हैं। विकृतीकरण पर प्रोटीन अपनी जैविक सक्रियता खो देता है, जैविक सक्रियता खो देता है। ये कैरेक्टर हो गए। चलिए लीजिए स्क्रीनशॉट, आगे बढ़े। हम्म। अगला क्वेश्चन आपके सामने हाजिर है बेटा, वेरी इंपॉर्टेंट है, डीएनए और आरएनए में अंतर। हालांकि दो नंबर का क्वेश्चन है, दो नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा तो दो अंतर पूछे जाएंगे। चलो तो डीएनए में फर्स्ट डिफरेंस, इसमें डीऑक्सीराइबो शर्करा होती है, इसमें राइबो शर्करा होती है। अभी जस्ट अपनों ने बात करी थी कि डीएनए में एक तो एडिनिन, एक थाइमिन, साइटोसिन और ग्वानिन। थाइमिन इसमें नहीं पाया जाता, इसमें क्या पाया जाता है, यूरेसिल पाया जाता है बस। इसमें एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और यूरेसिल पाया जाता है। एक, एक और चीज़ है यहाँ पर जो है, इसमें adenine, guanine purine nitrogen base होता है। कौन से होते हैं? प्यूरिन नाइट्रोजन बेस। तथा साइटोसिन और थाइमिन क्या है? पिरिमिडिन बेस होते हैं। प्यूरिन और पिरिमिडिन अलग अलग बेस हैं, दो बेस को डिवाइड किया गया है, ये बेस ही है। तो कुल मिला के कितने प्रकार की बेस है? पांच प्रकार की। कितने प्रकार की? पांच प्रकार की बेस होती है। जो मैंने नोट्स जो पढ़ाया था, यूनिट पढ़ाया था, उसमें सारी स्ट्रक्चर वगैरह सब समझा रखी है। इसमें एडिनिन तथा ग्वानिन प्यूरिन नाइट्रोजन बेस तथा साइटोसिन और यूरेसिल पिरिमिडिन नाइट्रोजन बेस होते हैं। ठीक है। डीएनए की अधिकांश मात्रा कोशिका के केंद्रक में होती है, बढ़िया बात है। आरएनए केंद्रक तथा साइटोप्लाज्म दोनों में पाया जाता है, बढ़िया बात है। डीएनए की संरचना में दो सूत्र है ना, कैसे? दो सूत्र ऐसे डीएनए की संरचना में ऐसे चलता है, और आरएनए में एक ही सूत्र चलता है, केवल एक सूत्र रहता है, इस टाइप से केवल एक सूत्र होता है। डीएनए का आणविक द्रव्यमान बहुत अधिक होता है, आरएनए का आणविक द्रव्यमान अपेक्षाकृत डीएनए से क्या होता है? कम होता है। मेरी बात समझे? आगे बढ़े। डीएनए में प्रतिकृतित्व का गुण होता है, मतलब सेम टाइप की सेल्स बन जाएगी डीएनए में प्रतिकृति। आरएनए में सामान्यतः प्रतिकृतित्व नहीं होता है। डीएनए क्या करता है? मेन काम ये आनुवंशिकता, हेरिडिटी को का वाहक है। ये आनुवंशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाता है। कि जैसे इन दोनों भाइयों की शक्ल से मिल रही है, इसकी शक्ल इसके पिताजी से मिल रही है, ठीक है। किसी का टेस्ट करना है कि ये किसकी संतान है तो वो डीएनए टेस्ट किया जाता है। तो आनुवंशिकता का वाहक है, ये आनुवंशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाता है। आरएनए प्रोटीन के संश्लेषण को नियंत्रण करता है। मेरी बात समझ में आई? तो भाई साहब ये डीएनए और आरएनए में अंतर स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़े।
ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हम्म, मेरी बात ध्यान से सुनना। आपके पास क्वेश्चन आया है पेप्टाइड बंध क्या है, पेप्टाइड बंध क्या है। तो जब एमिनो एसिड्स, ये N H two C H R C double O H, ये एमिनो एसिड्स हैं, मेरी बात सुनना, इस सी डबल ओ एच का ये ओ एच और इस एन एच टू का ये एच, इस बीच में से क्या निकाल दिया आप ने, एच टू निकाल दिया, और ये जो बन गया ये सी ओ एन एच बॉन्ड जो है, इसको मैं कहूँगा ये पेप्टाइड बॉन्ड है, ये पेप्टाइड, पेप्टाइड बंध है, पेप्टाइड बंध है इनके बीच में। तो एमिनो एसिड्स आपस में मिलते हैं तो क्या बनते हैं, पेप्टाइड बनते हैं, और बहुत सारे पेप्टाइड्स बंध बन जाएंगे तो उसे कहते हैं अपन पॉलीपेप्टाइड्स बन गया। ये क्या बन गया, पॉलीपेप्टाइड। और पॉलीपेप्टाइड्स को ही क्या कहते हैं, प्रोटीन। यानी कि बहुत सारे एमिनो एसिड्स आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, प्रोटीन। बहुत सारे एमिनो अम्ल आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, प्रोटीन। प्रोटीन एक क्या है, पॉलीपेप्टाइड्स हैं। क्लियर है। चलिए, दो या दो से अधिक एमिनो अम्ल के संघनन से बने अणु पेप्टाइड कहता है, और बहुत सारे एमिनो एसिड्स मिल गए तो पॉलीपेप्टाइड बन जाएगा। वह बंध जो विभिन्न एमिनो एसिड्स इकाइयों को जोड़कर, ये एमिनो एसिड्स ये एमिनो एसिड्स इकाइयों को जोड़कर पेप्टाइड अणु बनाता है, पेप्टाइड बॉन्ड कहलाता है। रासायनिक रूप से इसे क्या कहते हैं, सी ओ एन एच होता है। एक एमिनो अणु के सी डबल एच, इस वाले का सी डबल ओ एच, दूसरे एमिनो अम्ल के एन एच टू समूह से एक जल अणु के विलोपन से यह पेप्टाइड बंध बनता है। मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए, समझ में आई तो लाइक ठोकिएगा। पेप्टाइड बंध का निर्माण अल्फा कार्बोक्सिलिक समूह और अल्फा एमिनो समूह की परस्पर क्रिया, अल्फा कार्बोक्सिलिक समूह और अल्फा एमिनो समूह की परस्पर क्रिया के फलस्वरूप होता है। आगे बढ़े, जब केवल दो एमिनो अम्ल एक दूसरे से पेप्टाइड सी ओ एन एच द्वारा जुड़ते हैं तो यौगिक क्या कहलाता है, डाइपेप्टाइड। इसी प्रकार एमिनो अम्ल के तीन अणुओं से ट्राइपेप्टाइड, चार से टेट्रापेप्टाइड और बहुत सारे हो जाए तो उसे कहेंगे अपन पॉलीपेप्टाइड। क्या कहेंगे बेटा, पॉलीपेप्टाइड। तो मेरे हिसाब से समझ में आया होगा, स्क्रीनशॉट लीजिए, ऐसा कहते हैं छाप के आना पेप्टाइड्स के बारे में। ओके चलो, वाह यार बहुत शानदार क्वेश्चन है। एमिनो एसिड्स मैंने अभी बताया था, amino acid different different type के होते हैं बेटा, और एमिनो एसिड्स से क्या बनते हैं, प्रोटीन बनते हैं। क्या बनते हैं, प्रोटीन। और प्रोटीन क्या कहलाते हैं, पॉलीपेप्टाइड। तो क्या कहा, आवश्यक तथा अनावश्यक एमिनो अम्ल क्या होते हैं। कुल 20 एमिनो अम्ल में से 10 एमिनो अम्ल तो होते हैं आवश्यक एमिनो अम्ल, जबकि शेष 10 एमिनो अम्ल क्या होते हैं, अनावश्यक एमिनो अम्ल होते हैं। बाकी इतनी जरूरत नहीं है बॉडी को, मतलब कुल मिला के 10 एमिनो एसिड्स आवश्यक है, जो 10 बेस्ट प्रोटीन बना रही हैं, जो अपनी बॉडी के काम में आ रही हैं।
ठीक है, जो एमिनो अम्ल शरीर के संश्लेषित नहीं हो सकते तथा जिनको भोजन में लेना आवश्यक है भैया, संश्लेषित नहीं होते, अंदर नहीं बनते, बाहर से मिल रहे हैं अपने को और उन्हीं से अंदर प्रोटीन बन रही है, आवश्यक एमिनो अम्ल कहलाते हैं। जो एमिनो अम्ल शरीर में संश्लेषित हो सकते हैं, जो अपने बॉडी में ही बन सकते हैं, उन एमिनो अम्लों को कहते हैं अनावश्यक एमिनो अम्ल। क्या कहते हैं? अनावश्यक, के अंदर ही बन रहे हैं, जरूरत तो है नहीं। कुछ दे रखे valine, leucine, isoleucine, arginine, threonine आदि आवश्यक एमिनो अम्ल है, जबकि प्रोलीन, ग्लाइसिन, एलानिन, ग्लूटामिन आदि अनावश्यक एमिनो अम्ल हैं। तो मेरे हिसाब से आपको आवश्यक और अनावश्यक एमिनो अम्ल समझ में आ गया होगा। स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़े। बहुत बढ़िया बात है, ज़बरदस्त तरीके से समझ में आ रहा है सभी बच्चों को। जय हो। रेशेदार और गोलाकार प्रोटीन को विभाजित करना है आपको, कि अंतर बताना है रेशेदार और गोलाकार प्रोटीन में। रेशेदार प्रोटीन और एक गोलाकार प्रोटीन, ये बाल दिख रहे हैं, ये रेशेदार प्रोटीन है, ठीक है। गोलाकार प्रोटीन अंडे के एल्ब्यूमिन में वो जो गोलाकार प्रोटीन पाई जाती है। तो आणविक संरचना के अनुसार, किसके अनुसार? आणविक संरचना के अनुसार रेशेदार प्रोटीन और गोलाकार प्रोटीन में वर्गीकृत किया गया, किया जाता है प्रोटीन को, रेशेदार और गोलाकार। दोनों में अंतर यह है, रेशेदार प्रोटीन, गोलाकार प्रोटीन। पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला स्वयं के चारों ओर कुंडलन बनाती है, जिसके कारण प्रोटीन का आकार गोलाकार होता है, है ना। गोलाकार प्रोटीन में पॉलीपेप्टाइड की श्रृंखला कुंडली बनाकर गोलाकृति प्राप्त कर लेती है। क्या करती है? गोलाकृति प्राप्त कर लेती है। यह है गोलाकार प्रोटीन। रेशेदार प्रोटीन जल में विलेय में, रेशेदार प्रोटीन जल में अविलेय, जल में अविलेय लिखना पड़ेगा बेटा यहाँ पे, जल में अविलेय होती है। ये सामान्यतः जल में विलेय होती है, अगर जल में विलेय होती है तो ये पूरी ये हो जाती है, सवेरे तक देखते हैं अपन तो गंजे हो जाते। रेशेदार प्रोटीन पीएच मान और तापमान के प्रति सक्रिय होती है। ये प्रोटीन ताप और पीएच मान के प्रति निष्क्रिय होती है, उसमें गोलाकृति बना लेती है ना। तो ये डिफरेंस हो गया किसका, रेशेदार प्रोटीन और गोलाकार प्रोटीन का। आगे बढ़े, चलिए, वेरी गुड, स्क्रीनशॉट लीजिएगा। हमारे शरीर में विटामिन संचित क्यों नहीं होता? विटामिन सी, ये क्वेश्चन भी था आपके साथ। हमारे शरीर में विटामिन सी संचित क्यों नहीं होता? तो विटामिन सी जल में घुलनशील है। क्या है बेटा ये? विटामिन सी जल में घुलनशील है। जल में घुलनशील विटामिन शरीर में संचय नहीं की जा सकती है, इसलिए बाहर से हमेशा रेगुलरली अपने को विटामिन सी लेना चाहिए, संतरे नींबू खाने चाहिए। इन विटामिनों को मूत्र द्वारा त्याग दिया जाता है, अंदर रहते नहीं, बचते नहीं है, तो इसलिए विटामिन सी बॉडी के अंदर संचित नहीं होता है। आगे, मोनोसेकेराइड्स क्या है, आपके सामने एग्जाम्पल हाजिर है। मोनोसेकेराइड के एग्जाम्पल जो है वो है ग्लूकोज हैं, फ्रक्टोज हैं, गैलेक्टोज हैं, मेनोज हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं मोनो, मोनोसेकेराइड्स के। ग्लूकोज फ्रक्टोज बता देता हूँ। वे कार्बोहाइड्रेट जिनका और अधिक जल अपघटन नहीं होता है, जैसे सुक्रोज का जल अपघटन हो सकता है ग्लूकोज और फ्रक्टोज में। C twelve H twenty two O eleven जल अपघटन हो रहा है, हाइड्रोलिसिस हो रहा है किसमें, C six H twelve O six plus C six H twelve O six, ये ग्लूकोज बन गया, ये फ्रक्टोज बन गया। सुक्रोज का क्या करवाया आपने, हाइड्रोलिसिस करवाया, यहाँ प्लस के रूप में लिख लूँगा, तो हाइड्रोलिसिस करवाया C six H twelve O six, C six H twelve O six, तो इसका और जल अपघटन नहीं होगा, तो ये इनको क्या कहूँगा मैं, मोनोसेकेराइड्स। वे कार्बोहाइड्रेट जिनका और अधिक जल अपघटन नहीं होता मोनोसेकेराइड्स कहलाते हैं। ऐसा पढ़ते कि इसका जल, ग्लूकोज का जल अपघटन करवा रहे हैं, नहीं पढ़ते। या वे कार्बोहाइड्रेट जिसको पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड अथवा कीटोन के और अधिक सरल यौगिकों में जल अपघटित नहीं किया जा सकता, मोनी-, मोनोसेकेराइड्स कहलाते हैं। ग्लूकोज एक पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड है, फ्रक्टोज एक पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन है, इसका और जल अपघटन संभव नहीं होता है, मोनोसेकेराइड्स कहलाते हैं, मोनोसेकेराइड्स कहलाते हैं। चलिए आगे बढ़े। प्रोटीन की प्राथमिक संरचना, मेरी बात सुनना, प्रोटीन की प्राथमिक संरचना में हो क्या रहा है, N H two C H two C double O H, N H two C H two C double O H, N H two C H two C double O H, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी है N H two C H two C double O H, मेरी बात सुनना, ओ एच और यहाँ का एच निकल जाए तो यहाँ पर सी ओ एन एच बॉन्ड बनेगा, ये सी एच टू, ये एन एच टू, ये सी एच टू, यहाँ से ओ एच और यहाँ से एच निकलेगा तो ये सी ओ, ये एन एच, ये सी एच टू, यहाँ से ओ एच और यहाँ से एच निकलेगा तो ये सी ओ और ये एन एच, ठीक है। यहाँ आगे जाके ये सी एच टू और ये सी डबल ओ आगे जो भी है जुड़ रहा है। तो ये हो गई प्रोटीन की प्राथमिक संरचना। क्या हो गई ये प्रोटीन की प्राथमिक संरचना हो जाएगी जो सिंपल वे में चल रही है। N C C, N C C, N C C चलाते जाओ, एन सी सी निकाल लिखते जाओ, या फिर इसको ऐसे भी लिखो कोई दिक्कत नहीं, N C C, N C C लिखते जाना। तो प्रोटीनों के एक अथवा अनेक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं उपस्थित हो सकती हैं। किसी प्रोटीन के प्रत्येक पॉलीपेप्टाइड में एमिनो अम्ल एक विशिष्ट क्रम में संयुक्त होते हैं, एक विशिष्ट क्रम में अलग अलग डिफरेंट टाइप के एमिनो एसिड होंगे, डिफरेंट टाइप की प्रोटीन बनेगी।
एमिनो अम्लों का यह विशिष्ट क्रम प्रोटीन की प्राथमिक संरचना को दर्शाती है। एमिनो अम्ल किस क्रम में जुड़े हुए हैं उस टाइप से वो प्रोटीन होगी। तो ये हो गया प्राथमिक संरचना के बारे में, सिंपल संरचना है। अब ये एमिनो एसिड से जुड़े हुए हैं ना, ये एमिनो एसिड से इस टाइप से, ये प्राथमिक संरचना की बात हो रही है। अब बात करेंगे प्रोटीन की द्वितीयक संरचना। तो किसी प्रोटीन की द्वितीयक संरचना का संबंध उस आकृति से है जिसमें पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं विद्यमान होती हैं। यह, यह दो, दो भिन्न प्रकार की संरचनाओं में विद्यमान होती है, अल्फा हेलिक्स तथा बीटा प्लेटेड शीट संरचना। ये संरचनाएं पेप्टाइड आबंध सीओ तथा एनएच समूहों के मध्य हाइड्रोजन बंध। अब हो क्या गया है लफड़ा कि ये जो है वो प्रोटीन के एमिनो एसिड्स इस टाइप से है यहाँ पर हर जगह, और यहाँ पर क्या होगा, कोई सीओ होगा और इधर से एनएच होगा, उसके बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड बन जाएगा। सीओ एनएच के बीच में ये सीओ है और यहाँ पर लिया मैंने एन और ये इनके एनएच और यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्ड बन गया। तो एक और ये, ये हेलिकल बन रहा है, किसके कारण, कहीं ना कहीं इनमें क्या पाया जाता है, हाइड्रोजन बॉन्ड, किसके बीच, सीओ और एनएच के बीच। तो ये संरचना पेप्टाइड आबंध के सीओ तथा एनएच समूह के मध्य हाइड्रोजन बंध के कारण पॉलीपेप्टाइड के मुख्य श्रृंखला के नियमित कुंडलन में उत्पन्न होती है, है ना। अल्फा हेलिक्स संरचना एक ऐसी संरचना है जिसमें पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला दक्षिणावर्ती पेच के समान मुड़ी रहती है। फलस्वरूप प्रत्येक एमिनो अम्ल का विश-, अवशिष्ट, प्रत्येक एमिनो अम्ल का एनएच समूह कुंडलिनी के अगले मोड़ में स्थित सीओ समूह के साथ क्या बना रहा है, हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहा है, हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहा है। तो प्रोटीन की प्राथमिक संरचना हो गई, द्वितीयक संरचना हो गई। तृतीयक संरचना और थोड़ी जटिल हो गई कि प्रोटीन की तृतीयक संरचना पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं के समग्र वलन अथवा द्वितीयक संरचना के और अधिक वलन, मतलब और ज़्यादा वलन हो जाए, वलन लिपटना को प्रदर्शित करती हैं। इससे दो प्रमुख आणविक आकृतियाँ बनती हैं, रेशेदार तथा गोलाकार। प्रमुख बल जो प्रोटीन की सेकेंडरी और टर्शियरी संरचनाओं को स्थायित्व प्रदान करते हैं वे हाइड्रोजन बंध, इसमें डाइसल्फाइड बॉन्ड भी आ जाते हैं और वांडरवाल्स तथा स्थिर विद्युत आकर्षण बल भी आ जाता है, किसमें, तृतीयक संरचना की। जब बात करें प्रोटीन की चतुष्क संरचना, तो कुछ प्रोटीन जो कुछ प्रोटीन दो या दो से अधिक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं से, मतलब अलग अलग पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं आपस में गुत्था गई है, तो दो या दो से अधिक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं से बने होते हैं जिन्हें उप इकाई कहते हैं। इन उप इकाइयों की परस्पर द्विक स्थान व्यवस्था चतुष्क संरचना कहते हैं। कुल मिला के ये अलग दो पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला आपस में गुत्था गई है, इसमें इसमें हाइड्रोजन बॉन्ड पाया जाता है। ये सिंपल प्राथमिक संरचना जो मैंने स्टार्टिंग में बताई थी, ये द्वितीयक संरचना, ये तृतीयक संरचना हो गई। इसमें हाइड्रोजन बॉन्ड भी है, सल्फाइड बॉन्ड भी है, वांडरवाल्स अट्रैक्शन भी है। यहाँ पर चतुष्क संरचना, दो अलग अलग पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला आपस में गुत्था गई है, ये चतुष्क संरचना हो गई। समझ में आया? प्राथमिक, द्वितीय, तृतीयक, चतुर्थक संरचना। <coughs> ये हो गया। इस यूनिट का आपका लास्ट क्वेश्चन है कि आप किस प्रकार दर्शाएंगे कि ग्लूकोज एक एल्डिहाइड समूह है। तो ग्लूकोज की संरचना इस प्रकार से होती है। ग्लूकोज का सूत्र होता है C six H twelve O six और ग्लूकोज की संरचना सी एच ओ दूसरा तीसरा। ग्लूकोज का अणुसूत्र C six H twelve O six होता है। ग्लूकोज की संरचना में पहला कार्बन, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और ये छठवां, ये C H two O H, ये C H O H O H O H H H O H H O H. ये बेटा जो ग्लूकोज की संरचना है, ग्लूकोज की संरचना इस प्रकार से होती है। एल्डिहाइडों जिन जिन यौगिकों में सी एच ओ समूह पाया जाता है उन्हें कहते हैं एल्डिहाइड। चूंकि ग्लूकोज में चूंकि ग्लूकोज में सी एच ओ समूह प्रेजेंट होता है इसलिए ग्लूकोज एक एल्डिहाइड है और ग्लूकोज को एल्डोहेक्सोज कहते हैं, एल्डोहेक्सोज कहते हैं। क्या लिखोगे इसका आंसर दो नंबर में आए तो आप किस प्रकार दर्शाएंगे कि ग्लूकोज एक एल्डिहाइडिक समूह है? तो ग्लूकोज का अणुसूत्र C six H twelve O six है। ग्लूकोज की संरचना इस प्रकार से होती है। इसमें इस संरचना को देखने पर इसमें सी एच ओ समूह विद्यमान है। यदि इसमें सी एच ओ समूह विद्यमान है तो ग्लूकोज एक एल्डिहाइडिक एल्डिहाइडिक समूह है। ग्लूकोज एवं ग्लूकोज में एक एल्डिहाइडिक समूह पाया जाता है, इसलिए इसे एक एल्डिहाइड कहते हैं। ग्लूकोज को एल्डोहेक्सोज भी कहते हैं। बस इतना सा लिखना। तो साथियों आपका जो है मैंने आज पूरा जैव अणु बड़ा मस्त तरीके से समझाया विथ कॉन्सेप्ट। चार नंबर आपके आज कंप्लीट, ठीक है। तो अब आपको कंप्लीट करना है, अपने दोस्तों को, अपने साथियों को इसके बारे में डिस्कस करना है, साथ में मिलकर बैठ के पढ़ना है, चर्चा करना है और इन्जॉय के साथ पढ़ना है। ओके, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट यूनिट के क्वेश्चन बैंक के साथ। तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद।